कि अलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आप सभी की बड़ी रिक्वेस्ट आ रहे है कि सर जब से चेर्में सर ने जेके बैंक के बारे में रिकूट्मेंट का छोटा सब डेट दिया है कि आने वाले टाइम में डे बी गॉइंग टू कंड़क्ट रिकूट्मेंट फोर बैंकिंग तो आप मैंसे बड़े सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने फर्स टाइम बैंकिंग की जॉब के लिए प्लाई करने का सोचा है तो काफी सारे लोग हमें रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर इसका पिछला क्या पैटर्न था कि इस तरहां का रिकूट्पेंट था क्या स्लेबर्स था वगयरा वगयरा वह आप हमें बताएं तो यह वीडियो फ्रेंट्स खासकर इसलिए मैं लेकर आया हूँ आपके लिए ताकि आप लोगों को जेके बैंक का जो एसोशेट का पेपर था जिसको क्लेरिकल भी आप बोल सकते हैं उसका क्या प्रोसीजर था उसकी क्या प्रॉसे तो आप लोगों को बड़े सारे स्टूडेंट होंगे जिनको इसके बारे में नहीं पता होगा sectional timing का मतलब क्या है friends देखे माल लेते हैं आपके एक्जाम में तीन सब्जेक्स है math, reasoning and english जिसका मैं आपको आगे बताऊंगा अब उसमें sectional timing का मतलब है math की अगर section है और उसमें माल लेते है 35 questions है तो आपके लिए पहले से ही timer set होगा 20 minutes का वो 20 minutes में ही आपको इस math को करना है इसको गहते है sectional timing right उसके बाद आपको जो सबसे बढ़ा आप कह सकते हैं जिस चीज का ध ranking exam में that is minus 0.25 मतलब अगर आप एक question गलत करेंगे तो आपको उसकी जगा मिलेगा तो कुछ नहीं लेकिन वो आपका negative marks में जरूर आपका नुकसान करेंगा negative marks कितने रहेंगे minus 0.25 right इसके बाद friends और इसके आपके लिए क्या है वो भी आप से discuss करते है और आप अगर आप से जाके YouTube पे career success jamu type करिए वहां पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और bell icon दबाना ना भूले right friends आगे जलते स्लेबस अब friends एक चीज़ आपको धिहान रखनी पड़ेगी banking ऐसी recruitment है जिसमें कभी भी specifically syllabus मतलब topics कभी भी आपको recruitment notification में देखने को नहीं मिलते आपको जो exam की त् इस previous year के हिसाब से previous year जो होते हैं उसमें क्या-क्या पूछा जा रहे है तो उसका compilation होता है topics का जो हमने already हमारी career success की YouTube चैनल बे बहुत सारी वीडियो भी डाली है और आप लोगों की request पे मैं पिछली recruitment का analysis भी ले क्या हूँगा जो हम already एक साल पहले लिया थे जब इसका exam इसके questions होंगे 35, reasoning होगी 35 questions for English होंगे 30 questions right और हर question का एक number तो अगर आप इसको total करेंगे 35, 35 and 30 it will be totaling to 100 marks right उसके बाद friends ये जो recruitment है ये basically last time recruitment आई थी ये बहुत ही आप कह सकते हैं एक surprising था और बहुत ही अच्छा step था bank की तरफ से वो ये था no interview right that means अगर आपके 100 total marks जो है 100 उसमे से अगर आप merit में आते हैं जैसे आपके mark 85 है 89 है उस order में जो merit बनेगा तो उसके accordingly आपकी selection होगी जो भी cut off decide किया जाएगा तो इसमें आपको interview देखने को नहीं मिलेगा तो ये जो भी हमने आपसे details discuss की they were all related to the previous notification तो previous notification अगर आप देखना चाहते हैं तो हम अपनी next video में ज़ किस तरह की आपको कोई exam के बारे में कोई help चाहिए कुछ पूछना हो आप जरूर हमें comment box में बताएं और हमारा youtube channel subscribe करिए career success जमूँ और आप मेंसे जो भी student live classes join करना चाहते हैं हमें whatsapp करिए 941-9145-3175 thank you so much friends all the best